चलिए पेटा हम लोग आज देखते हैं वर्ड्स का प्रनंसियसन कैसे करेंगे और उन वर्ड्स में जो हमारा वावल है वो क्या है ई ए तो अगर इस साथ ई ए लग जाए तो फिर अब उस वर्ड को कैसे प्रनंसियेट करेंगे देखते हैं मुझसको पर ई ए ए आ तो इसके पड़ेंगे इर इ ए आ इर बड़ा प्रोने इर तो ए ए आ इर और ब़ा इर तो हो जाएका बीयर ब़ा इर बीयर बी से बा इर इर पता है और ड़ा डी द़ा क्या लेंगे दियर जी गा तो गा इयर क्या लेंगे दियर तो गियर ह हा इयर हा इयर फिर से एक पर से की बियर, डियर, गियर, इयर और यहां पर ना, इयर, नियर एन ना, ता, टी, ता, इयर, इयर पी, ता, इयर, इयर डबली, वा, तो वा, इयर, इयर फिर से इसको पढ़ते हैं लो बियर, मेरे साथ आपनों की पढ़ो बियर, बियर, गियर, इयर, इयर, नियर, टीयर, पियर, रियर ओके, अब हमनों किसी में और देखते हैं इयर, यहां भी लगाता है, इसको हमने ऐसे रिट किया इयर, यहां भी लगा हुआ है देखें, इयर, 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 सब में लगा हुआ है लेकिन इसको जा पढ़ेंगे, उसको देखें लो यहां पर E A को E पढ़ेगी हा एच से हा इड हा इड इड ना इड मीट सा इड सीड और यह ट्ल सी कर एल लग लेकिन दोनों को A सा जोड़ेगी ट्ल ट्ल इन क्लीड फिर जोड़ेगा लग एड लेन मा एड मीन पर सीब आजी टेविट आसको एच से हा इड इड एड न से ना इड नीड स सा इड सीड सी ल इन इन लग इन अल अल से ला ला इन लीन अन मा इन मीन तो यह हमारे ये वाले वर्ड हो गए और आप अपनी गुप में भी आपो देखेगा इस तरह कि जो भी वर्ड है उनको कहीं भी मिल जाए गुप में लिउस पेपर में टेली विजन देखरे वहां पर मिल जाए तो इसको मिला मिला करके आप लोगों को पढ़ने की कोशिस जरूर कर लीजिए जब तक आप पढ़ने की कोशिस नहीं करोगे तब तक आपको कभी भी प्रनेंशियसन अच्छी तरीके से समझ में नहीं आएगा चलिए हम को देखें वर्ड स्विद आई जी एच टी इसको पढ़ते आईट आईट फिर सुरिएगा आईट अब देखें एक फढ़ने की में आईट работать फड़न आईट की सबह एसको आईट अकी एनएट मत्य वहाल इस साउ आईट आईट, न अल gaanईट लाइट, एच ए और यह आइट, तो यह हाइट, हाइट यह रहेगा हाइट, फिर से पड़ते वेटेश को, हाइट, नाइट, माइट, साइट, लाइट, हाइट, अब पूरे वर्ण को एक बार हमें फिर से समझते हैं, यह तो पाइट यह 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 इत, हाँ, इत, इत, ना, इत, नीट, साँ, इत, सीट, प्ला, इन, क्लीन, लब, इन, इन, मा, इन, मीन. अब यहाँ पर आते हैं, आई, जी, सी, आई, फाट, आई, आई, ना, आई, मा, आ, माि, सा, आ, साइ, लाव, आई, लाइट, हा, आई, हाई. इस अच्छे से बढ़िया से लिख करके, प्रेदेंसियसन भी लिख करके, नोट बुक बना करके, और खुब अच्छे से इस तरह के वर्ड्स को जहां भी देखो, अपने आपसे पढ़ने की कोसिस करो, तब इंग्रीज पढ़ना आपको बहुत अच्छी तरीके से आ जाएग फिर आप नए वर्ड्स के साथ आपको फिर मिनेगे, ओके